हाय एवरीवन, आज के वीडियो लेक्चर में हम आगे प्रोसीड करेंगे। पिछले वाले वीडियो लेक्चर में हमने बात की थी अबाउट Subspace और उसके ऊपर एक थ्योरम देखा था, ठीक है। सो आज हम पढ़ेंगे थ्योरम नंबर टू और थ्योरम नंबर थ्री। तो मान लीजिए वाई डी स्टार एक Subspace है एक्स डी का। In order that every open subset of B of Y to be open in X, it is necessary and sufficient that Y be open in X. क्या चीज़ कह रही है कि अगर मैं कोई B सबसेट लेती हूँ Y का, ठीक है, और ये B क्या है, B is open in Y, ठीक है, तो ये एवरी ओपन सबसेट की बात कर रहा है विच इज इन Y। तो मैंने आर्बिटरी कोई भी B ओपन सेट ले लिया Y में, तो ये कह रहा है कि ये जो B होगा ये ओपन होगा X में। देखिए B is open in Y, तो इसकी कोई गारंटी नहीं है कि B जो है वो X में भी ओपन होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये जो ओपननेस की डेफिनेशन है ये सिर्फ Y के एलिमेंट के ऊपर लागू होगी। लेकिन अगर हम ये कहते हैं कि B is open in X, तो नेसेसरी नहीं है कि ये ओपन ही होगा, ठीक है, क्योंकि X के अंदर अब Y से एक्स्ट्रा एलिमेंट आ रहे हैं, ठीक है। सो B को ओपन होने के लिए X में क्या कंडीशन है, नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन क्या है कि B जो है ओपन होगा X में if only if, if and only if Y is open in X, ठीक है। तो ये B जो है वो ओपन होगा X में, ऐसा तभी पॉसिबल है जब वो जिस चीज़ का सबसेट है, वो जिस Subspace का सबसेट है, वो जो Subspace है वो खुद क्या हो, ओपन हो X में, ठीक है। तो इसमें नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन दोनों है और ये हर subset, every open subset B के लिए लागू है, ठीक है। तो हम जो है पहले इसका फॉरवर्ड पार्ट देखते हैं, फिर इसका कॉन्वर्स देखते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए कि every open subset B of Y is open in X, और मुझे क्या शो करना पड़ेगा कि Y is open in X, ठीक है। तो पहले पार्ट में क्या है कि every, every open subset B of Y is open in X, ठीक है। और मुझे क्या शो करना है कि Y is open in X, okay. So every open subset B of Y is open in X, लेकिन तो Y भी तो अपना एक सबसेट है, तो इन पर्टिकुलर, इन पर्टिकुलर क्या Y is subset of Y, वो भी कैसा, ओपन सबसेट, because Y अपने आप में अब एक यूनिवर्सल सेट है। तो यूनिवर्सल सेट क्या होता है, ओपन भी होता है और क्लोज भी होता है। So Y is open in Y, ठीक है, और इस स्टेटमेंट के हिसाब से हर ओपन सबसेट क्या है, ओपन है एक्स में। तो वाई जो है खुद एक, अ, सबसेट हो गया है, तो इसीलिए ये चीज़, ये जो स्टेटमेंट है ये वाई पर भी लागू है। So this implies Y is open in X, ठीक है। तो हमने पहला पार्ट प्रूव कर दिया। तो अब रिवर्स पार्ट में क्या होगा, अगर y open है x में तो y का हर ओपन सबसेट ओपन होगा x में, ठीक है। तो सेकेंड पार्ट में क्या है कि y is open in x and we have to show that every open subset which is in y is open in x as well, ठीक है। तो मान लीजिए b मैंने कोई एक आर्बिट्रेरी ओपन सबसेट ले लिया, ओपन सबसेट इन y ले लिया, ठीक है। अब कल की जो थ्योरम पढ़ी थी हमने, थ्योरम नंबर वन इससे पिछले वाले वीडियो लेक्चर में, वो ये कहता है कि अगर कोई B ओपन सबसेट है Y में तो इस B को G इंटरसेक्शन Y की तरह लिखा जा सकता है, जहां पे G क्या है, G is open in X, ठीक है। तो देखिए B कोई आर्बिट्ररी ओपन सबसेट है Y का, अब B को हम जो है G इंटरसेक्शन Y के रूप में लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये देखिए G जो है ओपन है X में और बाय गिवन कंडीशन Y जो है वो भी ओपन है X में, this is also open in X, ठीक है। तो दो ओपन सबसेट का इंटरसेक्शन भी क्या होता है, ओपन होता है। So this implies G intersection Y is open in X, लेकिन G इंटरसेक्शन Y किसके बराबर है, B के बराबर है, इसलिए B is also open in X। लेकिन B तो हमने कोई भी आर्बिट्ररी सबसेट लिया था Y का जो ओपन था Y में, इसका मतलब ये है कि हर every open subset B of Y is open in X if Y is open in X, ठीक है। सो ये था थ्योरम टू। अब बात करते हैं हम थ्योरम नंबर थ्री की, ठीक है। सो फिर से हम क्या लेंगे, Y D स्टार, हमने एक Subspace ले लिया, आ, एक्स डी का, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक ए सबसेट ले रहे हैं Y का, हमने अभी तक इसके बारे में कुछ भी नहीं कहा है कि ये ओपन है कि क्लोज है, ठीक है। हम ये स्टेटमेंट में देखेंगे। तो पहली स्टेटमेंट कहती है कि A is closed in Y if and only if there exist H closed in X such that A is equal to H intersection Y। ये एकदम सिमिलर है to the theorem number one. Theorem number one में हम क्या कह रहे थे कि अगर B ओपन है, ठीक है, B अगर ओपन है Y में तो ये चीज इंप्लाई करेगी if and only if there exist G open in X such that B is equal to G intersection Y. तो यहाँ पे बी ओपन था Y में और G open था X में, और तो B को लिख सकते थे G intersection Y। अब ओपन की जगह सिर्फ क्या हो गया है, क्लोज हो गया है। यहाँ पे A है क्लोज Y में और H close है X में, तो हम इस A को लिख सकते हैं A is equal to H intersection Y, ठीक है। लेकिन इस थियरम को जो है हमें बहुत लंबा प्रूफ नहीं करना पड़ेगा, हम इसी थियरम की मदद से इसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि अगर कोई सेट ओपन है तो उसका कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, क्लोज होता है। तो हम कॉम्प्लीमेंट की मदद से इस थ्योरम नंबर वन को प्रूव करेंगे, ठीक है। तो मान लीजिए कि हमने क्या ले लिया, ए सबसेट ले लिया है, ठीक है। ए क्या है, A is closed in Y, ठीक है। सो अगर ए क्लोज्ड है वाई में तो बाय डेफिनेशन ऑफ क्लोजनेस ये तभी पॉसिबल होता है if and only if y minus a is open in y, ठीक है। सो अगर a closed है y में तो इसका कॉम्प्लीमेंट ओपन होगा y में, तो इसका कॉम्प्लीमेंट हम कैसे लेंगे, y minus a, क्योंकि इसके लिए जो यूनिवर्सल सेट है वो है y, ठीक है। This is possible if and only if y, अब देखिए y minus a is open in y, ठीक है। तो ये एक क्या है, ओपन सेट है, ओपन सबसेट है y का, तो हम इस पे जो है ये वाली थ्योरम लगा सकते हैं, ठीक है। सो b की जगह क्या आ जाएगा, y minus ए। तो इस y minus ए को किस तरह से लिखा जा सकता है, sum sum open subset in x intersection y, ठीक है। सो y minus ए को लिखा जा सकता है g intersection y, ठीक है, जहां पे g क्या है, कोई एक ऐसा ओपन सबसेट है जो x में ओपन है, ठीक है। Okay, so this is possible if and only if हम क्या लिख सकते हैं कि a is equal to, मैं a उधर ले गई और इसको लिख सकते हैं y minus g intersection y। ऐसा क्यों किया, क्योंकि मुझे जो है ये चीज़ प्रूव करने की a is equal to h intersection y, so मैंने a को इस साइड ले लिया। If and only if a is equal to, अब यहाँ पे आप जो है जैसे हमने ऑलरेडी पहले भी किया है, a minus B को किस तरह से लिखा जा सकता है, a intersection b complement, ठीक है। So y intersection g intersection y का कॉम्प्लीमेंट, फिर से this is possible if and only if a is equal to, अब यहाँ पे जो है आप लॉ लगा सकते हैं, y intersection इसको किस तरह से लिख सकते हैं, g का कॉम्प्लीमेंट यूनियन y का कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, which is equal to, this is possible if and only if a is equal to, अब यहाँ पे आप डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा दीजिए, तो y intersection g complement, y intersection g complement union Y intersection Y complement, ठीक है। So if and only if A is equal to Y intersection, यहाँ पे G कॉम्प्लीमेंट क्या होगा, देखिए G क्या है, ओपन है X में, okay, G is open in X, so G complement, G complement is closed in X, closed in X। तो हम इसको नाम देते हैं H, ठीक है। इसको हमने क्या नाम दे दिया, H। H कोई क्लोज्ड, अ, सबसेट है X के अंदर, ठीक है। यूनियन, अब आपको पता है Y intersection Y complement क्या होगा, दिस इज एम्प्टी, और ये क्या हो गया, Y intersection H या फिर H intersection Y। सो A किसके बराबर आ गया, A is equal to H intersection Y, जो कि हमें क्या करना था, प्रूव करना था। सो, इस तरह से हम प्रॉपर्टी नंबर वन को प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। So A closed in Y को किस तरह से लिखा जा सकता है, H intersection Y, जहाँ पे H closed है X के अंदर। अब हम बात करेंगे अबाउट सेकेंड पार्ट, ठीक है। सो यहाँ पे किसका कॉन्सेप्ट आ रहा है, क्लोजर ऑफ अ सेट, यानी कि collection of all adherent points, ठीक है। अब देखिए ये जो ए स्टार क्लोजर है ये किसके अंदर क्लोजर है, this is D star closure, ठीक है। देखो यहाँ पे हमने जो ए लिया है ये वाई का सबसेट लिया है, लेकिन जो क्लोजर की, अ, डेफिनेशन है वो एक हमने वाई के अंदर ली है, यानी कि वाई subspace के अंदर ली है, और दूसरी जो यहाँ पे ए क्लोजर है जिसके ऊपर स्टार नहीं लगाया है, दिस इज डी क्लोजर, यानी कि हम ए का क्लोजर ले रहे हैं लेकिन यूनिवर्सल सेट किसको कंसिडर कर रहे हैं, एक्स को कंसिडर कर रहे हैं, और डी को एज अ मेट्रिक कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं। जो सेट ए है वो तो सबसेट है वाई का दोनों के केस में, लेकिन this is D star closure and this is D closure, ठीक है। तो क्योंकि जो एडहेरेंट सेट होता है वो उस सेट से बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो इसके केस में पॉसिबिलिटी है, जैसे कि, अ, अगर मैं डी क्लोजर लेती हूँ तो इस केस में पॉसिबिलिटी है कि इसके अंदर कुछ एक्स के एलिमेंट भी आ जाएं जो वाई के ना हो, ठीक है। तो वो जो एलिमेंट होंगे वो ए स्टार के अंदर नहीं आएंगे क्योंकि हम इसके अंदर सिर्फ वाई के एलिमेंट कंसिडर कर रहे हैं। तो ये दोनों में फर्क है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि हम ए स्टार क्लोजर को लिख सकते हैं ए क्लोजर इंटरसेक्शन वाई। तो ये एकदम सिमिलर है पहले जैसे, जैसे कि ए क्लोजर है ये भी एक क्लोज सेट होता है, ठीक है। और इस पहले वाले थ्योरम के अकॉर्डिंग हम क्लोज सेट को लिख सकते हैं एच इंटरसेक्शन वाई, उसी तरह से इस क्लोजर को भी लिखा जा सकता है ए क्लोजर इंटरसेक्शन वाई। तो यहाँ पे कोई भी रैंडम क्लोज सेट नहीं है, ये एक खास तरह का क्लोज सेट है विच इज ए क्लोजर, उसी सबसेट का क्लोजर लेकिन डी के अंदर, एक्स डी के अंदर, ठीक है। आई होप आप इस चीज़ को समझे हो। तो हम सेकेंड पार्ट प्रूव करेंगे, ठीक है। उसके लिए आपको एक थ्योरम पता होनी चाहिए कि मान लीजिए ये आपका जो है क्या है, क्लोजर है, जिसे हम कहते हैं डी स्टार क्लोजर। क्लोजर की बात हम वाई के अंदर कंसिडर कर रहे हैं। तो जो क्लोजर सबसेट होता है किसी metric space का, इसको हम लिख सकते हैं intersection of all close set, close set containing A, containing A, सारे वो क्लोज सेट जो ए को कंटेन करते हो, ठीक है, यानी कि ए जिनका सबसेट्स हो। तो यहाँ पे क्योंकि स्टार की बात चल रही है तो कौन से क्लोज सेट की बात करेंगे हम, डी स्टार क्लोज सेट की बात करेंगे। So so A star is, A star bar is equal to what, इसको हम फॉर्मली लिखें तो ये क्या होगा, intersection of all close set, D star close set. तो मैं यहाँ पे डी स्टार क्लोज सेट को डिनोट करती हूँ एज एच स्टार, ठीक है। अब स्टार का मतलब ये है कि ये वाई के अंदर क्लोज्ड है, सो this implies कि H star is, H star is closed in Y. और ख़ास बात क्या है कि ये कैसा क्लोज्ड सबसेट है, ये कैसा क्लोज्ड सबसेट है उस subspace का जो ए को कंटेंड करता है, ठीक है, यानी कि A is subset of H star, ठीक है, which is equal to intersection of, अब क्योंकि एच क्या है, क्लोज्ड है वाई में, sorry H star is closed in Y, तो अभी हमारी जो पहली थियरम है, पहला जो प्रॉपर्टी अभी हमने प्रूव किया, तो हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं, this can be written as, ये क्लोज्ड है वाई के अंदर, तो हम इसको लिख सकते हैं एच इंटरसेक्शन वाई, जहाँ पे एच क्लोज्ड है एक्स के अंदर, ठीक है, such that H is closed in X, ठीक है, and A is subset of H star की जगह क्या लिख सकते हैं, एच इंटरसेक्शन वाई। तो जहां जहां पे एच स्टार था वहां वहां पे हमने एच इंटरसेक्शन वाई लिख दिया, ठीक है, which is equal to intersection of, तो हम इसी चीज को इस तरह से भी लिखा जा सकता है कि उन एच का कलेक्शन है, ये उन एच का कलेक्शन है जहां पे एच क्लोज्ड है एक्स में और ए है सबसेट एच का, और इनका हम इंटरसेक्शन ले रहे हैं वाई के साथ, इंटरसेक्शन वाई। मैंने सिर्फ इसको सेपरेट किया है, पहले हम एच इंटरसेक्शन वाई ले रहे थे, यहाँ पे भी एच इंटरसेक्शन वाई ले रहे हैं। अब मैंने एच को एक साइड लिख दिया, इंटरसेक्शन वाई कर दिया, दोनों का मतलब सेम है। तो ये जो है ये एक क्लोजर की थियरम है, ठीक है, लेकिन ये क्लोजर कहाँ पे है, ये एक्स के अंदर है। So this is intersection of A closure. So ये कहाँ पे क्लोजर है, this is D closure, बाय थ्योरम, ठीक है। यहाँ पे इंटरसेक्शन नहीं आएगा क्योंकि इंटरसेक्शन ही इस थ्योरम में इंक्लूडेड है। So this is, this whole is A closure. फिर क्या था, इंटरसेक्शन वाई, और ये चीज़ हमको प्रूव करनी थी कि A star bar is equal to A bar intersection Y, ठीक है। तो जिस तरह से आप क्लोज सेट को लिख सकते हो उसी तरह से आप क्लोजर ऑफ दैट सेट को लिख सकते हैं, क्लोजर ऑफ ए को लिख सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आए हो, ये दोनों थ्योरम समझ में आए हो, ठीक है। यहाँ पे जो है subspace का कॉन्सेप्ट खत्म होता है, इसके आगे हम कंटिन्यू करेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो।